Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे भिन्न के प्रश्नों की। भिन्न जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, fraction आपके लिए सीखना बहुत जरूरी है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, छह बट्टे पांच में कितने एक बट्टे दस हैं? जैसे अगर आपसे कोई कह दे कि दस में, दस में कितने, दस में कितने दो हैं, ये कह दे कोई आपसे, तो क्या करेंगे? इस दस में इस दो से आप डिवाइड करेंगे, दो से डिवाइड करेंगे पांच बार जाएगा, यानी कि दस में दो दो के कितने हैं, पांच हैं। क्लियर है? ऐसे ही क्या करेंगे, इस छह बट्टे पांच में इस एक बट्टे दो से आप डिवाइड कर देंगे। जैसे यहां से दस, दो, दस में दो से डिवाइड किया था, ऐसे छह बट्टे पांच में एक बट्टे दस से डिवाइड कर देंगे। क्लियर? तो छह बट्टे पांच डिवाइड को चेंज कर लो मल्टीप्लाई में, दस ऊपर हो जाएगा बटे में एक। जब डिवाइड की संख्या को मल्टीप्लाई में बदलते हैं तो संख्या ये पलट जाती है। पांच से कट जाएगा दस दो बार में, छह दूने का बारह, यानी कि कितने हैं भाई, बारह हैं। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब, बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक पूर्णांक एक बट्टे दो में कितने एक बट्टे दो हैं? दो एक कम दो, दो में जोड़ेंगे एक, तीन बट्टे दो हो जाएगा। तीन बट्टे दो क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे एक बट्टे दो से। चलिए तीन बट्टे दो, डिवाइड को चेंज करेंगे मल्टीप्लाई में तो संख्या पलट जाएगी, यानी कि दो ऊपर हो जाएगा बटे में एक, दो से दो कट गया, तीन बट्टे एक हुआ। अब बटे में एक लिखो चाहे मत लिखो, तीन आपका सवाल का सही जवाब। तीन क्या हो गया, बिल्कुल सही जवाब हो गया। तो मैं ऐसा ही करता हूं हमेशा, कभी टाइम नहीं खींचता, जो सवाल जितने समय में होना चाहिए उतने समय में करा के आगे बढ़ते हैं। चलिए समझ में आ गया ना। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, पांच बट्टे नौ, आठ बट्टे नौ, सात बट्टे नौ, चार बट्टे नौ में सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है भाई? बस देखना है, आंसर हो जाएगा। आठ बट्टे नौ सबसे बड़ी भिन्न है, बस आठ बट्टे नौ सबसे बड़ी भिन्न है। सी ऑप्शन को सही करिए, आगे बढ़ जाइए। अब बहुत सारे बच्चे ये कहेंगे सर हमें तो आप सिखाया नहीं, क्यों है ये? चलिए मैं आपको सिखाता हूं। जब आपने देखा ना कि नीचे वाली संख्या सभी में समान है, जब नीचे वाली संख्या सभी में समान रहेगी तो ऊपर वाली संख्या जो बड़ी है वही बड़ी भिन्न और जो छोटी है वही छोटी भिन्न। नीचे में अगर हर आपका समान है, नीचे वाली संख्या समान है, तो ऊपर में जो बड़ा वही बड़ी भिन्न और ऊपर में जो छोटा वही छोटी भिन्न। तो बड़ी भिन्न पूछ रहा है ना, तो ऊपर में बड़ा कौन, आठ, इसका मतलब यही बड़ी भिन्न। समझ में आई बात? चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, तीन बट्टे सात, पांच बट्टे सात, छह बट्टे सात, चार बट्टे सात में सबसे छोटी भिन्न, मैंने क्या बताया, सबसे छोटी पूछा है भाई, आंसर करिए, आगे बढ़ जाइए। नीचे में सभी में सात सात है, यानी कि समान संख्या है, हर आपका समान है, तो ऊपर में जो बड़ा वही बड़ा भिन्न, ऊपर में जो छोटा वही छोटा भिन्न, यानी कि ऊपर में छोटा कौन, तीन, तो तीन बट्टे सात आपकी सबसे छोटी भिन्न है भाई, तीन बट्टे सात। आंसर करिए, आगे बढ़ जाइए। सवाल में समय नहीं लगाना इस तरीके के सवाल में, ध्यान रखना, ठीक है।
और बड़ा पूछ लेता तो ऊपर में जो बड़ा वही बड़ी भिन्न हो जाती। चलिए अब सीखेंगे जिसका हर अलग अलग होगा। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है चौबीस बट्टे पच्चीस, दस बट्टे ग्यारह, निन्यानवे बट्टे सौ, अड़सठ बट्टे उनहत्तर में सबसे छोटी भिन्न। अब देखिए हर आपका समान नहीं है। अब रियल तरीका सीख लो क्या होता है रियल तरीका, कि आपको भिन्नों का अंतर करना है, अंश और हर का अंतर। चौबीस पच्चीस का अंतर एक आएगा, अंतर से ऊपर वाली संख्या में करते हैं डिवाइड। दस और ग्यारह का अंतर एक आएगा, अंतर से करते हैं ऊपर वाली संख्या में डिवाइड। निन्यानवे सौ का अंतर एक आएगा, अंतर से करते हैं ऊपर वाली संख्या में डिवाइड। अड़सठ और उनहत्तर का अंतर एक आएगा, अंतर से करते हैं आप ऊपर वाली संख्या में डिवाइड। यानी कि एक से चौबीस में डिवाइड देंगे चौबीस ही आएगा, एक से दस में देंगे दस आएगा, एक से निन्यानवे में देंगे निन्यानवे, एक से अड़सठ में देंगे अड़सठ। पूछा क्या है? सबसे छोटी भिन्न। सबसे छोटा तो मुझे दस नजर आ रहा है भाई, ये दस बट्टे ग्यारह सबसे छोटी भिन्न है, दस बट्टे ग्यारह। अगर सबसे बड़ी पूछ ले तो निन्यानवे, यानी कि निन्यानवे बट्टे सौ, ये सबसे बड़ी भिन्न हो जाएगी। बात सभी को क्लियर है? चलिए अब देखेंगे हम अगला सवाल। अगला सवाल है दो बट्टे तीन, तीन बट्टे चार, पांच बट्टे नौ, सात बट्टे नौ में सबसे बड़ी भिन्न। जो तरीका बताया है ध्यान रखना, दोनों भिन्नों का अंतर यानी कि अंश और हर का अंतर, दो और तीन का अंतर एक आएगा, अंतर से ऊपर वाली संख्या में डिवाइड। तीन और चार का अंतर एक आएगा, अंतर से ऊपर वाली संख्या में डिवाइड। पांच और नौ का अंतर चार आएगा, ऊपर वाली संख्या में डिवाइड। सात और नौ का अंतर दो आएगा, अंतर से ऊपर वाली संख्या में डिवाइड। क्लियर है बात? एक से दो में डिवाइड देंगे दो, एक से तीन में देंगे तीन, चार से देंगे पांच में, तो चार एक कम चार जाएगा, एक बचेगा नहीं जाएगा, दस में लग जाएगा दस, चार दूने का आठ, दस में से आठ कट गया, दो बचेगा बीस, चार पंजे बीस। ठीक है, दो से सात को कटाई, दो त्रिक का छह, एक बचेगा नहीं जाएगा, दस में लगेगा दस हो जाएगा, दो पंजे दस। अब पूछा क्या है सबसे बड़ी भिन्न, तो सबसे बड़ा कौन है? साढ़े तीन, ये तीन है और ये साढ़े तीन है, यानी कि ये सबसे बड़ा है। सात बट्टे दो, यानी कि ये इसी से तो निकल के आया था सात बट्टे दो, इसी से ये निकल के आया, यानी कि सात के बटे में नौ सबसे बड़ी भिन्न है। अगर सबसे छोटे पूछ ले तो भाई सबसे छोटा भी तो पूछ सकता है, यहां तो सबसे बड़ी पूछ लिया था इसने, अगर सबसे बड़ा पूछ ले तो कौन सही, सबसे बड़ा पूछ ले तो भाई कौन सही है यहाँ पे, यहां तो सात बट्टे नौ सही हो गया, सबसे बड़ी भिन्न हो गई। सबसे छोटा भी तो पूछ सकता है, सबसे छोटा कौन है? मुझे तो सबसे छोटा ये नजर आ रहा है डेढ़, ये तो सबसे छोटा है, यानी कि पांच बट्टे नौ से निकल के आया है। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। सबसे बड़ी भिन्न पूछे तो निकाल लेंगे, सबसे छोटा पूछे तो भी आप निकाल लेंगे। क्लियर है ना सभी को? सबसे बड़ी कौन? ये रही आपकी सबसे बड़ी साढ़े तीन। ठीक है, चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है दो बट्टे तीन, तीन बट्टे पांच, पांच बट्टे छह में सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी भिन्न का अंतर है। भाई हमें क्या करना है, इन तीनों भिन्नों में एक सबसे बड़ी भिन्न निकालनी है, एक छोटी, फिर उनका अंतर कर लेना है। यही तो पूछा है। चलिए जो तरीका हमने सीखा है उसी से हल करेंगे।
दो और तीन का अंतर एक आएगा, अंतर से ऊपर वाली संख्या में डिवाइड करेंगे। तीन और पांच का अंतर दो आएगा, उससे ऊपर वाली संख्या में डिवाइड। पांच और छह का अंतर एक आएगा, ऊपर वाली संख्या में डिवाइड। एक से दो में डिवाइड देंगे दो बार, दो से देंगे तीन में तो दो एक कम तीन, दो एक कम दो, एक बचेगा दस हो जाएगा, दो पंजे दस। एक से पांच में देंगे पांच बार। हमें क्या करना था, सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी भिन्न का अंतर। तो सबसे बड़ा पांच यानी कि पांच बट्टे छह सबसे बड़ी भिन्न है, और सबसे छोटी लीजिए, सबसे छोटी एक दशमलव पांच डेढ़ यानी कि तीन बट्टे पांच, ये सबसे छोटी है। इन्हीं का क्या करना है, अंतर कर देना है। तो अंतर कर लो भाई, चलिए अंतर करेंगे। छह और पांच का एलसीएम लेंगे, तीस आ जाएगा। छह से कटा दो तीस को पांच बार में, पांच का मतलब पांच से करेंगे तो पच्चीस, माइनस का साइन है। पांच से कटा दो तीस को छह बार में जाएगा, छह का मतलब तीन से करेंगे छह त्रिक का अठारह, पच्चीस में से अठारह घटा दो सात बचेगा, बटे में आपका तीस रहेगा, यानी कि सात के बटे में तीस पहला ऑप्शन, सात के बटे में तीस पहला ऑप्शन सही जवाब है। भिन्न निकालना मैंने आपको बता ही दिया, बड़ी भिन्न छोटी भिन्न आसानी से निकाल पाओगे। चलिए अब देखेंगे हम अगला सवाल। अगला सवाल है एक बटे तीन, तीन बटे चार, दो बटे पांच, छह बटे सात का आरोही क्रम लगाइए। आरोही क्रम का मतलब है कि बढ़ते हुए क्रम में लगाते हैं, पहले सबसे छोटी भिन्न, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, इस तरीके से लगाना। सबसे पहले तो पता कर लेते हैं कौन छोटा है कौन बड़ा। अंतर कर लो ना, एक और तीन का अंतर दो आएगा, अंतर से ऊपर वाली संख्या में डिवाइड, ठीक है। तीन और चार का अंतर एक आएगा, अंतर से ऊपर वाली संख्या में डिवाइड। दो और पांच का अंतर तीन आएगा, अंतर से ऊपर वाली संख्या में। छह और सात का अंतर एक आएगा, अंतर से ऊपर वाली संख्या में। चलिए दो से डिवाइड दूंगा एक में तो जाएगा नहीं, दशमलव लगेगा, तो दस हो जाएगा, दो पंजे दस कट गया, एक से तीन बार में कट जाएगा, तीन से दो में जाएगा नहीं, दशमलव लगेगा, बीस हो जाएगा, तीन छिंग अठारह, फिर से बीस हो जाएगा, तीन छिंग अठारह। चलिए एक से डिवाइड करूंगा, ये छह बार में डिवाइड हो जाएगा। इतना क्लियर हुआ। आरोही क्रम का मतलब है सबसे छोटा भिन्न लगाइए पहले, सबसे छोटा भिन्न, क्या सबसे छोटा, सबसे पहले सबसे छोटा भिन्न। अब सबसे छोटा भिन्न कौन सा है, ये वाला या ये वाला? दशमलव पांच है सबसे छोटा या दशमलव छह? दशमलव पांच या दशमलव छह? दशमलव पांच छोटा है भाई, यानी कि एक बट्टे तीन आपका छोटा भिन्न हो जाएगा, सबसे छोटा। इससे बड़ा कौन सा है, ये वाला, यानी कि दो बट्टे पांच, दो बट्टे पांच, ठीक है। इसके बड़ा फिर ये तीन, यानी कि तीन बट्टे चार। लास्ट में सबसे बड़ा छह, यानी कि छह बट्टे सात। ये हो गया भाई आपका आरोही क्रम। आरोही क्रम का मतलब है छोटे से स्टार्ट करना और उसके बाद में जो बड़े आते हैं, जैसे सबसे छोटा एक, इससे बड़ा दो है, इससे बड़ा तीन है, इससे बड़ा चार, इस तरीके से बढ़ते हुए क्रम में लगाते हैं। आरोही क्रम का मतलब होता है ये। समझ में आ गया? चलिए आप देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है तीन बट्टे पांच तथा सात बट्टे तीन के व्युत्क्रमों का योग क्या है। देखिए पांच बट्टे तीन प्लस सात बट्टे तीन, यही तो पूछा है, भाई बताइए मुझे, यही पूछा है? ये तो पूछा ही नहीं, ये नहीं पूछा। तीन बटे पांच तथा सात बटे तीन के व्युत्क्रम का योग, व्युत्क्रम पांच बटे तीन प्लस इसका करिए व्युत्क्रम तो तीन बटे सात हो जाएगा। ठीक है, चलिए समझ में आ गया। तीन और सात का एलसीएम तीन सत्ते इक्कीस, तीन से कटाओ इक्कीस को सात बार में जाएगा, सात पंजे पैंतीस, प्लस सात से कटाओ इक्कीस को तीन बार में जाएगा, तीन का तीन से करो नौ, पैंतीस में नौ जोड़ो चौवालीस, बटे में कितना इक्कीस, तो चौवालीस के बटे में इक्कीस, ये सही जवाब है किसी ऑप्शन में, डी ऑप्शन में ये बिल्कुल सही जवाब है। उसने बोला था ना व्युत्क्रम, तो आपको व्युत्क्रम करना पड़ेगा, यानी कि संख्या को पलटना पड़ेगा, तब जाकर के आपका सवाल का आंसर सही आएगा। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, किसी संख्या का तीन चौथाई नौ है तो वह संख्या क्या होगी? किसी संख्या का, यानी कि वो संख्या हमें पता नहीं है, जब नहीं पता है तो एक्स मान लेंगे, नहीं पता तो एक्स मान लिया, तो संख्या का, का का मतलब मल्टीप्लाई, तीन चौथाई, तीन चौथाई कितना है, नौ है, तो वह संख्या क्या है, यानी कि उसने एक्स का ही मान पूछा है। तो चलिए तीन से तो नौ कट जाएगा तीन बार में, बराबर में आमने सामने संख्या कटती है, और चार का मल्टीप्लाई तीन से हो जाएगा तो बारह, इसका मतलब एक्स का मान आपका कितना है, वो संख्या आपकी क्या है, बारह है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब आपके सवाल का, बिल्कुल सही। बस एक ही रिक्वेस्ट आपसे हमेशा के जैसे, लाइक और शेयर, बस यही रिक्वेस्ट है आपसे, इसका कोई पैसा नहीं है, बिल्कुल फ्री है, इतना काम कर दीजिए बस आप। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।